Hello friends, welcome to Pahadi Boy Classes. Amrita Shergill जीवनी, हरकृष्ण सिंह BA LLB की रचना है। इसमें लेखक प्रसिद्ध Punjabi चित्रकार Amrita Sergill के लघु जीवन और चित्रों के बारे में जानकारी देता है। लेखिका बताती हैं कि Amrita Sergill का जन्म 30 जनवरी 1913 को एक बड़े परिवार में हुआ था। सुंदर सिंह मजीठा के भाई एस उमराव सिंह का जन्म हंगरी के बुडापेस्ट में मैडम एंटोनेट के गर्भ में हुआ था। उन्होंने बच्चे का नाम अमृतसर रखा। उसी वर्ष उनकी छोटी बहन इंदिरा का जन्म हुआ। अमृता केवल पाँच वर्ष की थी जब उसकी शिक्षा के लिए एक शिक्षक की व्यवस्था की गई थी। उसी उम्र में उसने रंगीन पेंसिल से चित्र बनाना शुरू कर दिया। उनके चित्रकार मामा ने भी उनके चित्रों को परिष्कृत किया। देना होगा अमृता के माता-पिता 1921 में भारत आए और शिमला में बस गए। अमृता उस समय आठ साल की थीं और उन्हें अंग्रेजी और पियानो सिखाने की व्यवस्था की गई थी। यहाँ भी उसका ड्राइंग के प्रति उत्साह बना रहा और वह ड्रॉ करती रही। 1922-23 में उन्हें एक अंग्रेजी चित्रकार ने चित्र बनाना सिखाया। उन्होंने दोनों बहनों को वायलिन भी सिखाया। दिन ब दिन बढ़ती पेंटिंग के बारे में अमृता के संदेह को देखकर उसकी मां ने उसे प्रशिक्षण के लिए यूरोप की एक अच्छी कला अकादमी में भेजने का फैसला किया। 1924 में वह अपनी दो बेटियों के साथ यूरोप पहुंची। एस के एनसाइक्लोपीडिया में नामांकित है। दोनों बहनों को प्लास्टर मॉडल सिखाने लगे। उस समय अमृता की 11 साल की उम्र स्कूल और पारंपरिक तरीके उन्हें रास नहीं आ रहे थे। उसके मेरी माँ जून 1921 में उनके पैर देखकर भारत आ गईं। वह अपने अधिकांश 19 वर्षों तक जामला में रहे। कभी-कभी वह यूपी जाता है। वे अपनी रचना के जागरण में चले जाते। 1927 में कुछ महीने वहां रहने के बाद वे बनारस, कलकत्ता, दार्जिलिंग और लखनऊ चले गए। अमृता के माता-पिता आश्वस्त थे कि उनकी कला एक त्रासदी थी। व्यवहारिक बात नहीं है, लेकिन वह एक जन्मजात कलाकार है। वह उस समय 16 वर्ष की थी। उसके माता-पिता उसे पेरिस ले गए। उन्होंने पहले पिरिविलेट से अकेडमी ऑफ ग्लैंड चुमीरे में और फिर art school of artist Pinjar Ludhiana Simon में कला पढ़ाया। अमृता की उम्र के छात्रों को इस संस्थान में प्रवेश नहीं दिया गया था, लेकिन उनकी रुचि को ध्यान में रखते हुए अनुमति दी गई थी।
यहाँ से पाँच साल के अध्ययन से उनमें छिपी क्षमता का पता चला और उन्होंने अपनी कलात्मक प्रतिभा का चमत्कार दिखाना शुरू कर दिया। यहाँ अमृता को लगा कि पेरिस ने उन्हें एक कलाकार की आंखें दी हैं, लेकिन उनके काम की असली जगह भारत थी। आखिरकार 1934 में वह भारत आ गईं। उस समय वह 21 साल की थीं। वह एक कलाकार की नज़र से भारत को अच्छी तरह जानते थे। उन्होंने अपनी हवेली माज में बैठकर काम शुरू किया। 1934 से 1938 तक वह वहां लंबे समय तक रहीं। कभी कभी वह सराय में भी जाती थी और तस्वीरें खींचती थी। 1937 में उन्होंने देश का दौरा किया और दिल्ली, इलाहाबाद, हैदराबाद और बॉम्बे में अपने चित्रों का प्रदर्शन किया। उन्हें अच्छी समीक्षा मिली। 18 जुलाई 1938 को उसने अपने चचेरे भाई और बचपन के दोस्त विक्टर एगर से शादी की। उसके माता पिता पहले तो इस जोड़ी के पक्ष में नहीं थे, लेकिन बाद में मान गए। उनके पति एक बुद्धिमान चिकित्सक थे। उसे मजीठिया की चीनी फैक्ट्री के पास एक अस्पताल में नौकरी मिल गई। अमृता ने 1941 की गर्मियों को अपने माता पिता के साथ बिताया। फिर वह लाहौर के माल रोड पर सर गंगाराम हवेली के एक फ्लैट में चले गए। 5 दिसंबर 1941 को निमोनिया से उनकी मृत्यु हो गई। इस प्रकार कला का आधा खिलता हुआ फूल मुरझाकर गिर गया।